कि नमस्कार साथियों डॉक्टर रुमंखना हुम्योपेथिक क्लीनिक के इस प्रोग्राम में स्वागत है आज साथी हम लोग बात करेंगे मेडिकल टर्म में मरीजों द्वारा सबसे कॉमनली इस्तमाल करने वाले वर्ड के विशह में शब्द के विशह में और वह है अलर्जी तमाम मरीज आते हैं डक्टर साव allergy हो गई यह allergy हो गई, वो allergy हो गई, ऐसे allergy हो गई, वैसी हो गई इस चीज से हो गई, उस चीज से हो गई, तमाम लेकिन allergy word उसमें होता है तो आज हम लोग डिसकस करेंगे allergies के विशे में और आपको बताएंगे कि कैसे आप इससे निप्टे कैसे आप इसका निदान करें सबसे पहले साथियों जान लेते हैं एलर्जी होती क्या है एलर्जी साथियों आपका जो बॉडी होता है उसका एक defensive system होता है, immune system होता है कभी क्या वक्त आता है कि आपका body hypersensitive हो जाता है तो जब आपका external कोई infection आता है या वो infection नहीं भी होता है कोई भी allergen होता है जो वास्तव में जिसको आपको allergy नहीं cost करनी चाहिए लेकिन आपका immune system उसके लिए hypersensitive response रखता है उस hypersensitive response में जो इस्थितियत पन होती है उसी को allergy कहते है सपोस कीजिए किसी को milk products allergy है तो जब आप से milk products का intake करा तो जो body का immune system है उसने जो antibodies बना रखे हैं उन्होंने उस पर attack कर दिया और इसको मरीज ने आकेगा milk allergy है तो यह जो body immune का hypersensitive response होता है अलर्जिन के विरूद में इसी से उस्थित्पन condition को allergy कहते हैं इसमें साथियों एक बहुत important बात होती है कि यहाँ जो है कभी बहुत जल्दी develop हो जाता है बाड़ी में कभी यह सालों में होता है कभी यह सालों में भी पूरा नहीं हो पाता है एक partial होता है उस इस्थिति में आपके शरीर में allergy moderate होती है और अगर ज़्यादा response develop हो जाता है पूरी तरह तो इसको ज़्यादा हो जाती है यह जो process होता है बीच का कि allergy develop होने के लिए जो antibodies generate हो रहे हैं उनको जो immune system जो release करता है उनको पूरा develop होने के बीच का जो process होता है उसको sanitization कहते हैं यहाँ एक भूर time taking process होता है बात कर लेते हैं साथियों इसके symptoms की allergy में साथियों जिस तरह की allergy वैसा symptom अगर आपके जो है वो नेशल अलर्डी है तो चीकों का symptom हा गया अगर आपके र्टी केरिया है तो इसकिन में आपके बल जा गया अगर आपके मच्छर के काटने से आपके allergy हो जाती तो उस तरह की लाली होगे मच्छर ने काटा और भारी घाओ बन गया भारी वो इसकेल सा बात कर लेते हैं साथियों इसका एक सिंटम में एक इस्टिती और होती है इसको कहते हैं आपको जानकारी होनी चाहिए यहां एक बहुत लाइफ थ्रेटनिंग सीरियस कंडिशन मेडिकल कंडिशन होती है जो कि अलर्जी इसमें होती है जैसे क्या होता है हम लोग आम तोर पर अलर्जी इसको बहुत हलके में लेते हैं कि अलर्जी है तो है लेकिन अलर्जी के में अगर यहां कंडिशन आपके क्रॉनिक कंडिशन ड और आपको तकलीफे होती हैं और एक medical emergency के आप entitled होते हैं तो इस word को अगर आपके किसी भी चीज़ की allergy है तो आप इस word को वश ध्यान में रखें बात कर लेते हैं साथियों उसके कारणों की इसका कारण साथियों जैसा हमने बताया कि जब आपके कोई allergen आता है आपका body का जो immune system होता है वो उसको बहरी particle एक intruder के रूप में एक दुस्मन के रूप में recognize करता है और आपका immune system IgE जो immunoglobin होते हैं वहाँ antibodies release करते हैं और यह antibody उस vicious infection को पहचानते हैं कभी यह जल्दी पहचान लेते हैं कभी इनको पहचानने में वक्त लगता है कभी महीनों का कभी सालों का लेकिन यह पहचानते हैं जित्ता ज्यादा पहचानते हैं उतना ज्यादा आपको इसका बुरा response आता है तो जब यह पहचान लेते हैं तो जब भी वो ऐलर्जन आपके बोड़ी आप उसके کउंटैक्ट में आते हैं तो आपके यहाँ जो एंटी बोडी होते हैं यहाँ उसके हमला कर देते हैं और यहाँ ही आपके मैनिफेस्टेशन के रूप में विभिन विभिन जिस तरह का ऐलर एलर्जीज रही होंगी तो डॉक्टर ने IgE टेस्ट चरूर कराया होगा या इमिनोग्लोबीन्स होते हैं जो की ब्लड में रिलीज होते हैं और यही प्रतिरोज़क्षमता जो सरीर की है यही आपका एंटीबॉडी बनाके आपको सही करने वाली चीज को कष्ट के रूप में आपके सरीर में दे देते हैं शक्कर साथी हो चीज अच्छी नहीं है लेकिन हम सब जातर लोग इसका इस्तमाल करते हैं हम तो कहते हैं आप पहले ही सेत्ते मीठें आपको और शक्कर की क्या जरूरत यू आर स्वीट अल्रेडी टेक लेस्ट शुगर लेकिन लोग शक्कर ल अब वाहें और दवा का नामें सेकरन पर इस नेलिश नोटिफिकेशन पैनल में अपनी क्वेरी को लिख सकते हैं या फिर हमारे वाट्साइप नंबर 94-915-786-370 पर अपनी क्वेरी को वाट्साइप कर सकते हैं हम कोशिच करेंगे आपको संतोस जनक जवाब दे पाएं उमीद करेंगे इन दमाओं से आपको अलर्जीज में फायदा हो आपको यह वीडियो सातियों पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिएगा अपने चैनल को अन्हे लोगों को सब्सक्राइब करने के लिए प्रेडित करिएगा और बेल नोटिफिकेशन बटन क्लिक करके सब से पहले निया वीडियो योही प्राप्त करते रहिएगा आपका सातियों इति देर हमाएं साथ रहने के लिए साथ देने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद बहुत-बहुत सा दुवाद मैं च्राप्त कर दो अझाराक. Sm говор nog मैं उन्षे प्राप्त किसमा, बढ़र बहुत-बहुत प्रोड और सोरा आफ्बवकर ंघ किसमा, किसमा साथ औरी,从 करता है निया चुवते बहुत-बहुत त्बभर, शोगति क्राप्त कर दो कर दो दो